पूरा देश Azadi Ka Amrit Mahotsav के जश्न की तैयारी में डूबा हुआ है। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, कच्छ से लेकर कोहिमा तक, हर कोई अपने अपने तरीके से इस अमृत महोत्सव में अपना योगदान दे रहा है। देश बदल रहा है और नए भारत का नया कश्मीर, जो अनुच्छेद 370 के हटने के बाद एक नए दौर में प्रवेश कर चुका है, वहां से बेहद खूबसूरत और दिल को सुकून देने वाली तस्वीरें सामने आ रही हैं। दरअसल यहाँ के rajouri के रहने वाली महिलाओं का देश के प्रति जज्बा इतना अद्भुत और मजबूत है कि उसके आगे दरिया का तेज बहाव भी नाकाफी है, क्योंकि वादियों में हिंदुस्तान के प्रति प्रेम भरपूर है। ये महिलाएं नदी को पार कर हजारों तिरंगे बनाने के अपने उद्देश्य को पूरा करने में जुटी हुई हैं। जी हाँ, ये महिलाएं जुड़ी हुई हैं स्वयं सहायता समूह से और इनका एक ही उद्देश्य है, हर घर तिरंगा अभियान के तहत ज्यादा से ज्यादा तिरंगे बनाना, ताकि 15 अगस्त को हर घर में हर कश्मीरी के हाथों में तिरंगा हो और उन लोगों को ये जवाब दिया जा सके जिनके जहरीले बोलों में ये बात अक्सर शुमार होती है कि 370 के हटने के बाद घाटी में तिरंगा झंडा उठाने वाला कोई नहीं होगा। सुनिए सिलाई कर तिरंगा बनाने वाली एक युवती की बातें जो पाक परस्तों को काफी चुभने वाली हैं।
ये जो हमारी जो स्कीम है एनआरएलएम, तो इस स्कीम में हम लड़कियां जो हैं हमें ग्रुप बनाए हुए हैं, तो हम एक जगह बैठ के हमें टारगेट दिया गया हुआ है कि 2000 झंडा जो हमें फ्लैग बनाने हैं। तो उसके बाद हम दूर दराज पहाड़ी एरिया है वहाँ पे हम जाके लोगों को ये आ, ये झंडे दे रहे हैं। तो हमारा ये मिशन जो है, मतलब जहाँ तक भी हमारा नदी नाले हैं, पहाड़ी एरिया जहाँ तक हमारा हो सके तो हमें ये पहुँचाने हैं। तो हम बहुत ज़्यादा जोश और जज्बे से ये झंडे बना रहे हैं। हमारी बहनों को बहुत ज़्यादा शौक़ था तो हम बना रहे हैं। हमारा टारगेट 2000 का है, तो अभी से हम स्टार्ट कर रहे हैं। हमारे हो गए हैं अभी 500 या 1000 के करीब हो गए हैं। तो आगे भी अच्छा काम हो रहा है हमारा। तो हम चाहते हैं कि जो भी बहनें हैं वो इस स्कीम में जुड़ना चाहती हैं तो हमारे साथ।
जैसे कि आपको पता ही है कि हम पचहत्तरवीं आज़ादी का जो त्यौहार है वो सेलिब्रेट कर रहे हैं। उसके अंडर हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब का एक स्लोगन था कि हर घर तिरंगा, तो उसको उससे ये हुआ कि मार्केट में जो है तिरंगे की डिमांड काफ़ी बढ़ चुकी है। उस डिमांड को मीट आउट करने के लिए हमने अपनी एसएचजी मेंबर्स को लगाया हुआ है तिरंगा झंडा जो है वो बनाने के लिए। तो जो हमारी एसएचजी मेंबर्स हैं काफ़ी दूर दराज एरिया, जैसे आप दिखा ही रहे हैं कि पीछे बहुत ऊंची ऊंची पहाड़ियों से पैदल चल के दूर दराज एरिया से सुबह आती हैं और शाम को वापस जाती हैं। इवन के वो दिन का खाना वगैरह और बच्चे को भी लेके अपने साथ हमारे सेंटर्स पे आती हैं और दिन को काम करती हैं। और वो जो स्लोगन था हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर साहब का, उसको जो है इम्प्लीमेंट कर रही हैं। तो इसलिए इस कड़ी में मैं ये ऐड करना चाहता हूँ कि हमारी जो एसएचजी मेंबर्स हैं वो काफ़ी अच्छा काम कर रही हैं और जो हमें एक टारगेट मिला हुआ है बीस हज़ार झंडों का यहाँ हमारे डिस्ट्रिक्ट rajouri में, वो हम जो हमें टाइम मिला है उसी टाइम में हम वो पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं और इंशाअल्लाह उसमें हम कामयाब भी हों।
एक शेर के साथ इस वीडियो का अंत करना चाहूंगा कि जो कहते हैं कि जन्नते कश्मीर में तिरंगा नहीं थामेगा कोई, जो कहते हैं कि जन्नते कश्मीर में तिरंगा नहीं थामेगा कोई, उन्हें दिखा देना ये तस्वीर, शर्म से पानी पानी हो जाएगा वही, शर्म से पानी पानी हो जाएगा वही।